So hello everyone, this is Amit. आज का टॉपिक है stemming algorithm. Stemming algorithm को हम most of the time information retrieval system में पढ़ते हैं, तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ इस इंट्यूशन की कि ये काम क्या करती है, तो उससे पहले मैं आपको चाहूँगा कि ना आप ये कीवर्ड्स देखिए। ये जितने भी सारे वर्ड्स हैं, अगर आप इनको देखते हो ना तो आपको बिल्कुल सिमिलर से दिखाई देंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं ना, ये सारे एक ही वर्ड के वेरिएशंस हैं, और वो वर्ड कौन सा है? वो है कनेक्ट वर्ड। ये सारे के सारे वर्ड ना इसी कनेक्ट से बनाए गए हैं। ओके, अगर मैं कहूँ तो ये कनेक्ट जो वर्ड है ये इनका रूट वर्ड है, जिसको हम stem word बोलते हैं। तो इसी रूट से ये डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन हुआ है। तो stemming algorithm क्या करती है? Stemming algorithm का जो मेन पर्पस होता है ना, वो क्या होता है ना, हमें कोई भी इनमें से वेरिएशन दिया होता है, कोई भी एक वेरिएशन हमें दे देंगे, और stemming algorithm का काम ये होता है कि उसको वापस फिर से उसी ओरिजिन वर्ड में उसको कन्वर्ट करना होता है। ओके, मान लो जैसे कि हमें वर्ड दे दिया कनेक्टेड, तो मुझे वर्ड को कनेक्ट, इसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है इसके ओरिजिन फॉर्म में। इसका ओरिजिन फॉर्म क्या है, कनेक्ट। तो मैं कैसे करूँगा कि जो सफिक्स होते हैं ना लास्ट में, जैसे ईडी, अगर मैं यहाँ से ईडी हटा दूँ तो ये क्या हो जाएगा, कनेक्ट वर्ड बन जाएगा। वैसे यहाँ से अगर मैं आईएनजी हटा दूँ तो ये कनेक्ट बन जाएगा। वैसे यहाँ से ओवर हटा दूँ तो मैं ये बन जाएगा। तो जो stemming algorithm है इसके सफिक्स को या तो रिमूव कर देती है या फिर उसको रिप्लेस कर देती है। तो सफिक्स को ही चेंज करके वो उसको ओरिजिन वर्ड में कन्वर्ट करने की कोशिश करती है। दूसरा एग्जाम्पल आप ये ले, ये ले सकते हो। यहाँ पर भी देखो लाइक से ही ये डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन बने हुए हैं। ओके, तो इसका जो रोल क्या होता है stemming algorithm का हमारे Information retrieval system में, तो उससे पहले हम ये समझते हैं कि ना irs क्या करता है। irs का जो मेन फंक्शन है वो है सर्चिंग का। सर्चिंग क्या होती है? irs के पास अपना एक डॉक्यूमेंट होता है, यानी कि डेटाबेस होता है, उसमें ये सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं। कोई भी यूजर है वो क्वेरी करता है, और वो क्वेरी करेगा ना, वो क्या करेगा, उस क्वेरी से irs उसको मैच कर देगा कि ये इस क्वेरी के लिए ना ये डॉक्यूमेंट होता है, यानी कि यूजर कोई क्वेरी कर रहा है ना तो उसको ये डॉक्यूमेंट चाहिए। बट साथ में ना वो कुछ रेलेवेंट डॉक्यूमेंट भी देता है। जैसे आपने अगर कभी गूगल किया हो, अगर आप लिखते हो Information retrieval system, तो यहाँ पर ये देखो उसने सिर्फ इस क्वेरी के लिए इतने इतने रिजल्ट्स ने शो कर दिए। तो आपका रिजल्ट कौन सा है, आपका रिजल्ट कौन सा है इसमें से जो सबसे पहला रिजल्ट रहेगा ना वो आपके लिए सबसे ज़्यादा रेलेवेंट रिजल्ट रहेगा। तो कहने का मतलब ये है कि एक सिंगल क्वेरी के लिए irs ना मल्टीपल रिजल्ट्स को एक्सपेंड करता है, आपको रिट्रीव करके देता है। और जैसे जैसे आप पेज के बॉटम में आते रहते हो ना, आपका जो रेलेवेंसी है वो ख़त्म होता रहता है। ओके, तो stemming algorithm कैसे हेल्प करता है इसमें वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम एग्जांपल लेते हैं विदाउट stemming algorithm को। मैं ना आपको विदाउट stemming algorithm यूज़ किए आपको सर्च करके देखते हैं कि क्या फ़र्क होता है बाद में।
तो मैंने एक क्वेरी लिया है और क्वेरी क्या है, कनेक्टिविटी सॉल्यूशंस फॉर नेटवर्किंग। अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने सारे वेरिएशन वर्ड यूज़ किए हैं। मैंने यहाँ पर कनेक्ट का कनेक्टिविटी यूज़ कर लिया, सॉल्यूट का सॉल्यूशन यूज़ कर लिया, नेटवर्क का नेटवर्किंग यूज़ कर लिया। तो ये सारे वेरिएशंस है। तो irs क्या करता है, सबसे पहले इसको एनालिसिस करेगा। एनालिसिस कैसे करता है, हर कीवर्ड को वो टर्म्स मानता है कि ये एक टर्म है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है। उसे आइडेंटिफाई कर लिया क्वेरी प्रोसेसिंग करके और ये टर्म्स बना लिया। ओके, और ये क्या है, अभी मैं आपसे फिर कह रहा हूँ ये वेरिएशंस है, ये ओरिजिन वर्ड नहीं है, ये वेरिएशंस है। तो irs क्या करेगा, अब इन वर्ड को ना डेटाबेस में चेक करेगा। वो किस वर्ड को चेक कर रहा है, कनेक्टिविटी को, सॉल्यूशंस को, फोर को, नेटवर्किंग को, है ना, पर्टिकुलरली कनेक्टिविटी को सर्च कर रहा है। अगर वहां पर कनेक्ट रहेगा, कनेक्टेड रहेगा तो उसको सर्च नहीं करेगा, वो सिर्फ और सिर्फ कनेक्टिविटी को सर्च कर रहा है। तो अब सोचने वाली बात यह है कि अगर वो सिर्फ कनेक्टिविटी को कर रहा है सर्च ना, तो कनेक्ट वाले रिजल्ट नहीं आएंगे। जिस डॉक्यूमेंट में कनेक्ट लिखा हुआ है, कनेक्टेड लिखा हुआ है, कनेक्शंस लिखा है, वो रिजल्ट्स नहीं आएंगे। क्यों? वो तो सिर्फ कनेक्टिविटी पे फोकस कर रहा है। ओके, तो ये था विदाउट स्टेमिंग। अभी हमने स्टेमिंग यूज़ नहीं की है। तो अब हम देखते हैं स्टेमिंग का यूज़ करके और कैसे वो हेल्प करता है irs में। अगर मैं कहूँ कि अब मैं आपको stemming algorithm यूज़ कर रहा हूँ तो कैसे करोगे? सिंपल सी बात है, मान लो हमने स्टेमिंग अप्लाई कर दी है तो उसने कनेक्टिविटी को क्या लिख दिया, कनेक्ट लिख दिया। सॉल्यूशंस को उसने क्या बना दिया, सॉल्यूट बना दिया। फोर तो सेम रहेगा ही। नेटवर्किंग को क्या बना दिया उसने, नेटवर्क बना दिया। ओके, अब क्योंकि उसने क्वेरी को एनालाइज कर लिया है, अब वो क्या करेगा, सर्च डायरेक्ट सर्च नहीं करेगा, वो क्या करेगा, इन सभी ओरिजिन वर्ड के फिर से वेरिएशन को फाइंड करेगा। ये जो कनेक्ट वर्ड हमने ओरिजिन में जो कन्वर्ट कर लिया ना, अब वो फिर से इसके डिफरेंट वेरिएशन को बताएगा कि ये ये वेरिएशन हो सकते हैं। देखो ऐसा ऐसा कुछ हो सकता है, कनेक्ट से कनेक्टेड, कनेक्टिविटी, कनेक्शन और भी हो सकते हैं। सॉल्यूशन से solution, solution, solve, solve, solving, solver, ये हो सकते हैं। फोर का तो होता ही नहीं है। नेटवर्क में नेटवर्किंग, नेटवर्क, नेटवर्कर, ये हो सकते हैं। अब क्या करेगा, अब ना कि वो सिर्फ इनको करके सर्च, बल्कि इनके जो वेरिएशन है उनके लिए सर्चिंग करेगा। तो आप सोच सकते हो कि यूजर ने सिर्फ कनेक्टिविटी लिखा था, कनेक्टिविटी का तो रिजल्ट आएगा क्योंकि वो ये वो वर्ड इसमें भी रहेगा, बट उसके साथ में अलग वेरिएशंस के भी रिजल्ट आएंगे। तो सोचो कितने सारे रिजल्ट्स आ जाएंगे। तो ये क्या कर रहा है, ये टर्म एक्सपेंशन कर रहा है, यानी कि यूजर ने सिर्फ ये टर्म लिखा था बट उसने उसको इन टर्म्स में एक्सपेंड कर दिया। इसको हम टर्म एक्सपेंशन या फिर टर्म वेरिएशन बोलते हैं। इससे Information retrieval system का रिकॉल इंक्रीज हो जाता है। वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी है, आप पढ़ सकते हो। इस PPT को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके डाउनलोड कर सकते हो। और जो एल्गोरिदम हम यूज़ करने वाले हैं ना, वो है porter stemming algorithm, और ये सबसे most popular and most common algorithm है, जो बहुत ही simple and easy to use होता है और बहुत इंटरेस्टिंग भी, आपको अच्छा भी लगेगा देखना।
तो algorithm स्टार्ट करने से पहले हम जानते हैं कि ना हम इंग्लिश लैंग्वेज पे काम कर रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि हम जो स्टेमिंग यूज़ कर रहे हैं वो हम यूज़ कर रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज पर। तो इंग्लिश लैंग्वेज में दो ही टर्म्स होती है, कॉन्सोनेंट एंड वोवल। वोवल हम जानते हैं A E I O U vowel होते हैं। उसके अलावा जो भी कुछ रह गया वो कॉन्सोनेंट होते हैं, सिवाय एक चीज़ के कि जो लेटर वाई है ना, अगर ये किसी कॉन्सोनेंट के बाद आता है तो वो ये वोवल की तरह काम करता है। कैसे? जैसे यहाँ पर वाई है, ये किसके बाद आया? ये कॉन्सोनेंट के बाद आया है, तो ये वोवल की तरह काम करेगा, इसलिए इसको समटाइम ना हम सेमी वोवल भी बोलते हैं। यहाँ भी देखो कॉन्सोनेंट के बाद आया तो ये वोवल की तरह काम कर रहा है। ज़्यादा जरूरी चीज़ें नहीं है, बट आपको सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। ओके, अब देखते हैं वी और ये सी क्या है। ओके, देखो अगर किसी भी वर्ड में ना अगर कहीं पर मुझे कोई वोवल दिखाई दिया है तो उसको मैं वी से रिप्रेजेंट करूंगा। अभी के लिए समझ लो, जैसे हम एग्जांपल करेंगे आपको और समझ में आएगा। तो मैं कह रहा हूँ कि अगर कहीं पर भी सिंगल वोवल आ जाए या सिंगल सीरीज आ जाए उसको मैं वी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, वी फॉर वोवल। सेम उसी तरह से अगर कहीं वर्ड में मुझे कॉन्सोनेंट दिख गया या फिर कंसेक्यूटिव कॉन्सोनेंट दिख गए, उसको मैं सी से रिप्रेजेंट करता हूँ। कैसे? कुछ इस तरह से। जैसे कलेक्शन मैंने वर्ड लिखा हुआ है तो ये क्या है? सी। सी फॉर क्या है? कॉन्सोनेंट, तो इसके लिए मैंने कॉन्सोनेंट लगा दिया। ओ क्या है? ओ है वोवल, तो इसके लिए मैंने वोवल लिख दिया। एल क्या है? एल है कॉन्सोनेंट। उसके बाद फिर से क्या आ रहा है? कॉन्सोनेंट। तो जब तक कि मुझे नेक्स्ट वोवल नहीं मिलेगा ना तब तक मैं चेंज नहीं करूंगा। तो इनमें इन दोनों के लिए मैं क्या लगाऊंगा? सी लगाऊंगा। यहाँ पर मैंने इन दोनों के लिए सी लिख दिया। उसी तरह से अब ई आ गया तो ई तो क्या है? वोवल है, तो यहाँ पर वोवल आ गया। ओके, क्या नेक्स्ट भी वोवल है? नहीं, नेक्स्ट तो कॉन्सोनेंट, तो मैं चेंज करूंगा, तो मैंने यहाँ पर सी लगा दिया, ये रहा सी। ओके, नेक्स्ट क्या है? uh, सो देखो सी के बाद ना फिर टी भी है, तो दोनों के लिए मैंने क्या लगाया? यहाँ पर सी लगाया। उसके बाद क्या आ गया? आई। आई क्या है? वोवल है, तो यहाँ पे मैंने वोवल लगा दिया। ओके, देखो आई के बाद ओ आया तो उसके लिए मैं दोबारा वी नहीं लगाऊंगा, ये कंटिन्यूअस हो जाएगा। अगर साथ है ना उसको हम एक ही लिखेंगे, अलग जैसे ही उसकी सीरीज टूट जाती है तो मैं उसको सी से कन्वर्ट कर देता हूँ। ओके, लास्ट क्या है हमारा? कॉन्सोनेंट है। वैसे ही मैंने कंक्लूड के लिए यहाँ पर लिखा है C V C V C. Okay, इसको और अंडरस्टैंड करने के लिए आप ये फिगर देख सकते हो। कलेक्शन वही वर्ड है, देखो सी के लिए मैंने लिख दिया सी, नेक्स्ट क्या है? वी। ओके, देखो एल भी कॉन्सोनेंट है, एल भी कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पर देखो दो कॉन्सोनेंट, तो इसको मैं ना एक सी लिखूंगा। फिर से वी आ गया, लिख दो। देखो यहाँ पर दो इकट्ठे सी आए तो इसको मैं एक ही सी लिखूंगा। यहाँ पर फिर से दो इकट्ठे वी आए तो इसको मैं एक ही सी लिखूंगा, सॉरी एक ही वी लिखूंगा, और यहाँ पर भी सी। तो कुछ इस तरह से मैं क्या बना रहा हूँ, इसका सी वी की फॉर्म में सीक्वेंस बना रहा हूँ। किसी भी वर्ड को हमें कुछ इस तरह से लिखना होता है, क्यों लिखना है वो हम आगे देखेंगे।
ओके, उसी तरह से मैंने कलेक्शन लिखा है, इसी तरह से मैंने कंक्लूड लिखा है। ध्यान देने वाली बात क्या है, सिंगल कॉन्सोनेंट आए या फिर सिंगल सीरीज ऑफ कॉन्सोनेंट आए उसको सी लिखो, सिंगल वोवल आए या फिर single series continuous of vowel आए उसको वी लिखो। ओके, अब इनको ना जनरलाइज फॉर्म में लिखना है मुझे, जैसे ये तो बहुत सारे सी वी हो गए, इसको जनरलाइज कैसे लिखूंगा, कुछ इस तरह से जनरलाइज कर सकता हूँ। कैसे, मेरा जो टारगेट है वो है इस कॉम्बिनेशन पे, वी और सी कॉम्बिनेशन कितनी बार आ रहा है। ये जो मैंने लिखा हुआ है सी, ये है स्क्वायर ब्रैकेट में, ये ऑप्शनल्स है, ये भी स्क्वायर में है, ये भी ऑप्शनल्स हैं। मेरा फोकस है वी और सी इकट्ठे कहाँ पर आ रहे हैं, और ये पावर एम क्या है, एम है मेजर। मेजर क्या है सर, मेजर है मतलब वी सी एक साथ कितनी बार आ रहे हैं। यहाँ पर देखो वी सी कितनी बार आ रहे हैं, एक बार, दो बार, तीन बार। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, सी देखो ये रहा सी, देखो इसको मैं वी सी को मैंने क्या लिख दिया, वी सी, देखो वी सी की पावर थ्री, थ्री का मतलब क्या है एम, एम का मतलब क्या है वी सी एक साथ कितनी बार आ रहे हैं, एक टाइम, दो टाइम, तीन टाइम, तो वी सी तीन टाइम आ रहे हैं तो वी सी की पावर थ्री। और ये सी कहाँ से है सर, ये जो सी बच गया यहाँ पे सी आ गया। उसी तरह से मैं कह रहा हूँ कि आप भी इसको लिखो, कैसे लिखोगे, वी सी, देखो यहाँ पर टू टाइम आया, वन टाइम टू टाइम, और यहाँ पर सी है, यहाँ पर वी है, तो मैं इसको कैसे लिख दूंगा, सी तो यहाँ पर आया हुआ है, वी सी को मैं एक टाइम दो टाइम ऐसे लिख सकता हूँ और वी फिर से आया। ओके, तो इसको मैं कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पर लिख दिया है, यही बात मैंने लिखा हुआ है। ओके, तो मेन बात क्या है, यहाँ पर एम की वैल्यू क्या है, एम की वैल्यू है थ्री, और यहाँ पर एम की वैल्यू क्या है टू। एम क्या है, मेजर, मेजर क्या है, उस स्पेसिफिक वर्ड में वी सी एक साथ कितनी बार आया है, वही है हमारा एम की वैल्यू। ओके, ये फिर वही से हमने कुछ लिखा हुआ सेम तरीके से आप पढ़ लेना, बट यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं कि ऐसे वर्ड जहाँ पर एम की वैल्यू जीरो है, एम की वैल्यू जीरो का मतलब है कि वहाँ पर वी सी एक बार भी नहीं आया। जैसे एग्जाम्पल है ट्री का, अगर आप ट्री देखो यहाँ पर देख लो, ट्री में ये क्या है, कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट वी वी, यानी कि सी भी बना है, वी सी तो नहीं बना, तो एम की वैल्यू क्या हो गई, जीरो हो गई। ट्रबल जो वर्ड है उसमें देख लो कितनी बार वी सी आया, देखो सी आ गया, वी सी वी, देखो वी सी आ गया ना एक बार, तो एम की वैल्यू वन हो गई। यहाँ पर देख लो ट्रबल्स में वी सी कितनी बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, एक ये रहा एक ये रहा, तो एम की वैल्यू टू हो गई। हमें मतलब है एम की वैल्यू से, ओके, और वो आपको कैसे भी निकालनी है। अब बात करते हैं हमारे जो stemming algorithms है उसके रूल्स कैसे होते हैं। तो कुछ रूल्स हमारे इस तरह से होंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, ये कुछ इस तरह से रूल होते हैं। मैंने कहा वो सफिक्स पे काम करता है, तो वो कह रहा है कि अगर आपको किसी भी वर्ड को कन्वर्ट करना है ना हमारे जो stem word में, वो क्या कहेगा, वो कह रहा है सबसे पहले ना आप जो कन्वर्ट कर रहे हो जिस वेरिएशन वर्ड को, उसका सफिक्स देखो, उसको मैंने एस वन बोल दिया। अभी के लिए समझ लो, आगे हम एग्जाम्पल से करेंगे। वो कह रहा है कि पहले उसका सफिक्स देखो कहीं पर एस वन में और कंडीशन चेक करो। अगर किसी वर्ड के पीछे एस वन है और कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो आप उस एस वन को कन्वर्ट कर दो एस टू में। कैसे, देखो ये कह रहा है, ये एग्जाम्पल है, ये कुछ देखो, ये सेम ऐसे लिखा हुआ है, ये एस टू है, ये एस वन है और ये हमारा कंडीशन है। Okay, M greater than one condition है, E M E N T हमारा एस वन है और जो नल है वो हमारा एस टू है। नल का मतलब है हटा दो, कुछ भी नहीं है। तो क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि अगर किसी के वर्ड को, कोई भी वर्ड है उसके लास्ट में अगर E M E N T है, ओके हमें मिल गया, एंड उसके बाद चेक करो कि क्या उस वर्ड में एम की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, यानी कि आपको वी सी का कॉम्बिनेशन देखना है और आपको देखना है कि क्या उसमें वी सी की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, यानी कि कम से कम वहाँ पर वी सी दो होना चाहिए, यानी कि एम की वैल्यू कम से कम दो होनी चाहिए, ग्रेटर देन वन। तब हम क्या करेंगे, तब हम E M E N T को काट के वहाँ पर नल यानी कि कुछ भी नहीं लिखेंगे, उसको सिंपली हम कट कर देंगे। कैसे, जैसे एग्जांपल देखो रिप्लेसमेंट है और यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो ई एम ई एन टी है, ओके, अगर आप यहाँ पर एम की वैल्यू चेक करोगे तो एम की वैल्यू भी आपको दो या दो से ज़्यादा मिलने वाली है। अगर मिल गया तो हम क्या करेंगे, ई एम ई एन टी को नल करो और हमें क्या वर्ड मिल गया, कुछ इस तरह से रिप्लेस वर्ड मिल गया। भले ये वर्ड कंप्लीट नहीं है बट मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बताया। कुछ इस तरह से हम उसको रूल अप्लाई करते हैं। आगे हम दो एग्जाम्पल करेंगे जिससे आपको कंप्लीटली क्लियर हो जाएगा। ओके, एक कंडीशन देखो, ये जो कंडीशन है ना, एक कंडीशन तो होगी आपकी एम के ऊपर कि एम दिया होगा कि एम जीरो होना चाहिए, एम वन होना चाहिए, ग्रेटर देन वन होना चाहिए, ऐसा कुछ। और कंडीशन क्या हो सकती है, और कुछ ये कंडीशन हो सकती है। कंडीशन क्या कह रही है, स्टार एस, एस का मतलब है कोई भी लेटर आए, स्टार का मतलब है और उसके बाद कोई वर्ड दिया उसका मतलब है कि लास्ट में एस होना चाहिए। अगर मैं लिख दिया एम, इसका मतलब लास्ट में एम होना चाहिए। मैं लिख दिया ओ, इसका मतलब ओ नहीं, मैं लिख दिया पी, इसका मतलब है कि लास्ट में पी होना चाहिए। ओके, तो अगर ये भी कुछ कंडीशन हो सकती है। फिर है स्टार वी स्टार, इसका मतलब है कि किसी वर्ड में जो हम वेरिएशन में जो काम कर रहे हैं उसके बीच में कहीं पर भी वोवल आए तो ये भी कंडीशन हमें चेक करनी पड़ सकती है। फिर है स्टार डी, ये कुछ स्पेसिफिक है, ये कह रहा है कि किसी भी वेरिएशन वर्ड में लास्ट में डबल कॉन्सोनेंट आए तो वो भी एक कंडीशन हो सकती है। लास्ट कॉन्सोनेंट कैसे, डबल टी डबल एस, यानी कि किसी के वर्ड में ना कोई कॉन्सोनेंट आए और वो डबल आ जाए, जैसे डबल एस भी तो क्या है, एक कॉन्सोनेंट है और ये एक साथ आ रहे हैं, तो ये क्या है, ये डबल डी हो गया, है ना। डबल और स्टार ओ क्या है, वो कह रहा है कि किसी भी जो वर्ड है ना उसके एंड में सी वी सी का कॉम्बिनेशन बने, यानी कि पहले कोई कॉन्सोनेंट आए फिर वोवल आए फिर से कॉन्सोनेंट आए, ये लास्ट थ्री वर्ड के लिए बोल रहा है। और वो फिर से कह रहा है ये जो सेकंड सी है ना, ये क्या नहीं होना चाहिए, डब्ल्यू नहीं होना चाहिए, एक्स नहीं होना चाहिए और ना ही वाई होना चाहिए। जैसे किसी के लास्ट में डब्ल्यू आई एल आ गया, ये कंडीशन सही बैठती है। देखो डब्ल्यू क्या है, सी है, आई क्या है, वी है, एल क्या है, सी है, और ये सेकंड सी है ना तो ये डब्ल्यू है ना एक्स है ना ही वाई है। और वैसा ही हमारा यहाँ पे एच ओ पी के लिए भी कंडीशन सेट बैठती है। ये स्टेटमेंट क्या कह रही है, ये स्टेटमेंट ये कह रही है कि जरूरी नहीं है कि आपको कंडीशन सिंगल सिंगल मिले, कंडीशन को दो या तीन मिलाकर भी पूछ सकता है। ओके, अब आप पहले इस एल्गोरिदम के स्टेप्स देखिए, उसके बाद हम एग्जाम्पल करते हैं। पाँच स्टेप्स है इस एल्गोरिदम में और हर स्टेप के भी कुछ ना कुछ सब पार्ट हैं। पहला है स्टेप वन ए, फिर है स्टेप वन बी और फिर है स्टेप वन सी, उसके बाद है, उम, ये वही कुछ दिया हुआ, देखो मैंने आपको बताया ना स्टार डी स्टार एल, तो इसको मैंने यहाँ पर दे दिया, आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा। फिर स्टेप टू है, यहाँ पे स्टेप टू क्या है वही देखो कंडीशन दिया हुआ है, A T I O N L है, तो इसको हम यहाँ कन्वर्ट कर देंगे। स्टेप थ्री है, स्टेप फोर है, स्टेप फाइव ए है, फाइव बी है, ये पांच स्टेप है आपके पास। और हमें क्या करना होता है, हमें कोई भी वर्ड लेकर चलना होता है और हर एक स्टेप से गुजारना होता है। और जब हम स्टेप वन ए से लेके स्टेप फाइव बी तक आ जाएंगे तब हमारा कैरेक्टर पूरा जो हमारा वर्ड है वो stem word में कन्वर्ट हो चुका होगा। इसको करते हैं एग्जाम्पल से, कैसे वो देखते हैं। देखिए एग्जाम्पल है हमारा, वर्ड है मल्टी डायमेंशनल्स। तो इस वर्ड को हमें क्या करना है, stem word में, यानी मल्टी डायमेंशनल क्या है, इसका जो मेन ओरिजिन वर्ड है वो है मल्टी डायमेंशन, मुझे उसमें इसको कन्वर्ट करना है। कैसे करूंगा, सबसे पहले मुझे क्या करना है, स्टेप वन ए से होकर गुजरना है। ओके, एक बार फिर से समझ लेते हैं इसको कि आपको क्या करना है। जैसे कोई भी वर्ड आ गया, आपको क्या करना है, सबसे पहले स्टेप वन ए से होकर जाना है। सबसे पहले आप इसको चेक करोगे, वन टू थ्री फोर ये जो लिखे हुए हैं ना, इसको आप चेक करोगे क्या वन हमारा कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। देखो इसमें कंडीशन तो कुछ दिया ही नहीं हुआ, सिर्फ ये बताया हुआ है स्टेप वन ए में कि अगर किसी वर्ड के पीछे डबल एस ई एस है और सॉरी बस सिर्फ यही कंडीशन है, अगर किसी के वर्ड में पीछे डबल एस ई एस है, आप उसको क्या करो, उसको कट करके उसको क्या लिख दो, डबल एस लिख दो। मान लो कि ये नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम नेक्स्ट स्टेप देखेंगे टू। अगर क्या उस वर्ड के पीछे आई ई एस है, अगर है तो उसको कट करके क्या कर दो, आई कर दो। ओके, मान लिया कि हमारा स्टेप ये सक्सेसफुल हो गया, हमें मिल गया। अब हम ना, अब हम आगे नहीं करेंगे कुछ। जैसे जहां पर भी हमें हमारा जो कोई भी स्टेप है वो सक्सेसफुल सेटिस्फाई हो गया, हम उस स्टेप को वहीं छोड़ देंगे और नेक्स्ट में मूव कर जाएंगे। मान लो कि सेकंड नहीं होता तो थर्ड पे आ जाते, थर्ड हो जाता तो फोर्थ नहीं करते, डायरेक्टली हम ए बी पे, वन बी पे मूव कर जाते हैं। ओके, तो हम वन बी पे मूव कर गए। वन बी देखो अब यहाँ पर कंडीशन है, सफिक्स तो है बट कंडीशन है। ये क्या कह रहा है, हम यहाँ से यहाँ पर आ चुके हैं। ये कह रहा है कि चेक करो क्या किसी के वर्ड के एंड में डबल ई डी है, है। फिर चेक करो कंडीशन, क्या उसमें जो एम है उसकी वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, यानी कम से कम एम वन होना चाहिए। वो कहेगा है। अगर ऐसा है तो आपको किस में कन्वर्ट कर दो, डबल ई में कन्वर्ट कर दो इस डबल ई डी को, यानी कि आप सिंपल सी बात है इसमें से डी हटा दो, डबल ई में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अभी जो सेकंड थर्ड स्टेप है ये क्या कह रहा है, मान लो ये नहीं हुआ, फिर हम क्या करेंगे, सेकंड पे आ जाएंगे। सेकंड क्या कह रहा है, चेक करो कि क्या किसी वर्ड के एंड में ईडी है, ओके है। फिर चेक करो कि क्या उसमें वोवल आ रहा है, ओके वोवल आ रहा है, तो क्या करो, यहाँ तो कुछ नहीं है, इसका मतलब है नल, इसका मतलब क्या है नल, नल का मतलब है कि ईडी को भी हटा दो।
और मान लो कि ये हमारा जो रूल था ये सक्सेसफुल अप्लाई हो गया, बट ये जो स्टेटमेंट है ना ये कहती है कि अगर आपका ना इन दो या तीसरा रूल अगर कोई सेटिस्फाई हो जाए तो आपको डायरेक्टली वन सी पे नहीं आना, आपको यहाँ पर आना है। सिर्फ और सिर्फ क्या है, अगर सेकंड और थर्ड अगर आपका रूल अप्लाई हो रहा है तो यही वो स्टेटमेंट लिखा हुआ है। अगर सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट आपकी अप्लाई हो रही है तो आपको क्या करना है, इसको नल करके आपको फिर से यहाँ पर इसके लिए चेक करना है। क्या चेक करना है, वही चीज़ है, क्या उसके वर्ड में एट आ रहा है, अगर आ रहा है तो उसको ए टी ई लिखो। ओके, ये फोर्थ वन कुछ देखने वाला है यहाँ पे। फोर्थ वन क्या कह रहा है, चेक करो कि क्या उसके वर्ड में लास्ट में डी आ रहा है। स्टार डी का मतलब देखो ये रहा स्टार डी, इसलिए मैंने लिखा था यहाँ पे stem word end with double consonant, कि कोई भी यहाँ पे लिखा हुआ जैसे डी है ना, इसका मतलब है कि क्या उसके स्टार के यानी कि क्या उसके पीछे डबल एल डबल एल कुछ भी आ रहा है तो, और साथ में नोट यानी कि वो एल से नहीं टर्मिनेट होना चाहिए, या फिर वो एस से टर्मिनेट नहीं होना चाहिए, या फिर वो जेड से टर्मिनेट नहीं होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सिंगल लेटर लिख देंगे। सिंगल लेटर क्या है, जैसे मैं इसमें लिखा हुआ ना कि डबल कॉन्सोनेंट आ रहा है, मान लो डबल एस आ रहा है तो उसको सिंगल एस कर देंगे, डबल एस से हम सिंगल एस कर देंगे सिंगल लेटर में। क्या कंडीशन है, अगर किसी के वर्ड में लास्ट में डबल यानी कि डबल कॉन्सोनेंट आ रहा है, वो डबल कॉन्सोनेंट बताएगा क्या है, कोई डबल कॉन्सोनेंट कुछ भी हो सकता है, है ना, कुछ भी हो सकता है। और साथ में आपको ये भी बताना है, ये भी देखना है कि लास्ट वर्ड एल, एल नहीं होना चाहिए, एस नहीं होना चाहिए, जेड नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करो, उसको कोई भी जो डबल कॉन्सोनेंट को सिंगल में कन्वर्ट कर दो। ओके, तो वैसा ही वन स्टेप सी है, वैसा ही टू स्टेप है। टू स्टेप में सारी की सारी क्या है, यहाँ पर एम पे ऊपर कंडीशन है और यहाँ पर आपको सफिक्स देखना है और आपको कन्वर्ट कर देना है। वैसा ही थ्री है, वैसा ही फोर है, वैसा फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेम और कुछ भी नहीं है। ओके, अब हम एग्जाम्पल करते हैं मल्टी डायमेंशनल्स का। मल्टी डायमेंशनल्स क्या कर रहा है, सिंपल है, आपको पहले वन ए से स्टार्ट करना है। क्या इसमें डबल एस ई एस आ रहा है, नहीं आ रहा। आई ई एस आ रहा है, नहीं आ रहा। एस आ रहा है, नहीं आ रहा, नहीं आ रहा तो आप स्टेप वन बी पे मूव करो। क्या यहाँ पे भी कुछ हो रहा है, नहीं हो रहा, मूव करो, मूव करो, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। स्टेप टू में कहीं पर आ रहा है क्या कुछ, आई ए एन एल, देखो A T I O N L तो, लेकिन ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, ओके, ये भी नहीं है। तो स्टेप टू पे आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा। फिर हम स्टेप थ्री पे मूव करेंगे, इन सफिक्स में भी आपको कहीं नहीं मिलेगा। हम स्टेप फोर पे करेंगे, देखो स्टेप फोर पे ही करते, देखो ए एल आ गया, यस हमारे वर्ड के एंड में ए एल आ रहा है। तो क्या कंडीशन कह रही है, क्या एम की वैल्यू ग्रेटर देन वन है? अगर आप चेक करोगे तो हमारा ग्रेटर देन वन ही मिलेगा एम। ओके, एम भी ग्रेटर देन वन है, लास्ट में ए एल भी आ रहा है, तो मैं क्या करूं, यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा, उसका मतलब है नल। तो मैं क्या कर दूंगा, ए एल को हटा दूंगा और मैं क्या कन्वर्ट कर दूंगा मल्टी डायमेंशंस में। ओके, अब हमें तो पता है कि सर ये हो गया, बट ऐसा नहीं है। हमें देखो फोर्थ का वन ही हमें क्या हो गया, मिल गया, तो फोर्थ को तो हम आगे करेंगे ही नहीं, डायरेक्टली कहाँ मूव करेंगे, फिफ्थ में। क्या फिफ्थ में कोई कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, नहीं हो रही है, नहीं हो रही है। हमारे सारे स्टेप कंप्लीट, हमारा जो वर्ड है वो क्या बन गया, मल्टी डायमेंशन वर्ड बन गया।
एक और एग्जांपल लेते हैं, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है बट समझना जरूरी है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा करेक्टराइजेशन। चेक करो क्या हमारा कोई यहाँ पर वर्ड आ रहा है, इसमें आ रहा है, नहीं आ रहा, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। यहाँ पर देखो क्या है वर्ड, कहीं पर वर्ड चेक करो आई जे ए टी, देखो ये रहा इलेवेंथ हमारा जो नंबर है वो आ रहा है। वो क्या कह रहा है कि आपके वर्ड के लास्ट में I J A T I N होना चाहिए। ओके है, कंडीशन क्या है, एम की वैल्यू है ग्रेटर देन जीरो है, आप चेक करोगे तो मिलेगा। किसमें कन्वर्ट करना है, आई जेड ई में। किसको, ये पूरे सफिक्स को, यानी कि ये जो है ना इसको कट कर दो और इसको किसमें कन्वर्ट कर दो, आई जे आई जेड ई में। ओके ठीक है, हमने जैसे इलेवेंथ किया और इसके बाद हम आगे का कम नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम कहाँ जाएंगे, थर्ड स्टेप पे। फिर से चेक करो क्या कहीं सफिक्स मैच हो रहा है, इसमें तो नहीं हो रहा। फोर्थ में चेक करो कहीं पे हो रहा है, आते रहो आते रहो आते रहो आते रहो, लास्ट में यहाँ पे देखियो नाइनटीन्थ, ये जो लास्ट स्टेप हमारा लास्ट में आई जे ई होना चाहिए। देखो आई जे ई है लास्ट में और एम की वैल्यू ग्रेटर देन वन होनी चाहिए, यस वैल्यू भी ग्रेटर देन वन है। किस में कन्वर्ट कर दो, कुछ नहीं लिखा, मतलब नल में कन्वर्ट कर दो, तो इसको हम आई जे ई को भी हटा देंगे, करेक्टर बन जाएगा। ओके स्टेप फोर हो गया। फिफ्थ में देखो क्या हमारा कोई कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है, नहीं हो रहा, इसमें हो रहा है, नहीं हो रहा, तो हमारा वर्ड क्या बन गया, करेक्टर। देखो कितनी इंटरेस्टिंग बात है, कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं, आप किसी भी इंग्लिश लैंग्वेज कोई भी वेरिएशन उसको हम stem word में कन्वर्ट कर सकते हैं। ओके वीडियो थोड़ा लेंथी था बट आई होप आपको समझ में आया होगा। समझ में आता तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ये मैं डिजर्व करता हूँ आपसे। ओके तो thank you very much for watching.